दस्वाध्याय फिर वो वहां से उठकर यहूदिया के सिवानों में और यर्दन के पार आया और भीर उसके पास फिर इकठी हो गई और वो अपनी रीति के अनुसार उन्हें फिर उपदेश देने लगा तब फरीसियों ने उसके पास आकर उसकी परीक्षा करने को उससे पूछा क्या यह उचित है कि पुरुष अपनी पत्नी को त्यागे उसने उनको उत्तर दिया मूसा ने तुम्हें क्या आग्या दी है उन्होंने कहा मुसा ने त्याग पत्र लिखने और त्यागने की आग्या दी है येशु ने उनसे कहा तुम्हारे मन की कठोरता की कारण उसने तुम्हारे लिए ये आग्या लिखी पर स्रिष्टी के आरंब से परमेश्वर ने नर और नारी करके उनको बनाया है इस कारण मनुष्य अपने माता पिता से अलग होकर अपनी पत्नी के साथ रहेगा और वे दोनों एक तन होंगे इसलिए अब दो नहीं पर एक तन है इसलिए जिसे परमेश्वर ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग न करे और घर में चेलो ने इसके विशय में उससे फिर पूछा उसने उनसे कहा जो कोई अपनी पत्नी को त्याक कर दूसरी से ब्याह करे तो वो उस पहली के विरोध में व्यविचार करता है और यदि पत्नी अपने पती को छोड़ कर दूसरे से ब्याह करे तो वो व्यविचार करत फिर लोग बालकों को उसके पास लाने लगे कि वो उन पर हाथ रखे, पर चेलो ने उनको डाटा, येशु ने ये देख कृध्ध होकर उनसे कहा, बालकों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना न करो, क्योंकि परमेश्वर का राज्य ऐसों ही का है, मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो कोई परमेश्वर के राज्य को बालक की नाई ग्रहन न करे, वो उसमें कभी प्रवेश करने न पाएगा, और उसने उन्हें गोध में लिया, और उन पर हाथ रखकर उन्हें आशिश दी, और जब वो निकल कर मार्ग में जाता था, तो एक मनुष्य उसके पास दोड़ता हुआ आया, और उसके आगे घुटने टेक कर उससे पूछा, हे उत्तम गुरू, अनन्त जीवन का अधिकारी होने के लिए मैं क्या करूँ? यीशु ने उससे कहा, तू मुझे उत्तम क्यूं कहता है? कोई उत्तम नहीं, केवल एक अर्थात परमेश्वर, तू आज्याओं को तो जानता है, हत्या न करना, वेविचार न करना, चोरी न करना, जूटी गवाही न देना, चल न करना, अपने पिता और अपनी माता का आदर करना। उसने उससे कहा, हे गुरू, इन सब को मैं लड़कपन से मानता आया। येशू ने उस पर द्रिष्ट की, और उसके हदय में प्रेम उमणाया। तब उससे कहा, तुझ में एक बात की घटी है, जा, जो कुछ तेरा है, उसे बेच कर कंगालों को दे, और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले। इस बात से उसके चेहरे पर उदासी झा गई, और वो शोक करता हुआ चला गया, क्योंकि वो बहुत धनी था। येशू ने चारों ओर देखकर अपने चेलों से कहा, धनवानों के लिए परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठिन है। जेले उसकी बातों से अचम्भित हुए। इस पर येशू ने फिर उनसे कहा, ये बाल को जो धन पर भरोसा रखते हैं, उनके लिए परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठिन है। परमेश्वर के राज्य में धन्वान के प्रवेश करने से उन्ट का सुई के नाके में से निकल जाना सहज है। फिर बहुत ही चकित होकर आपस में कहने लगे, तो फिर किसका उधार हो सकता है। येश्व ने उनकी ओर देख कर कहा, मनुष्यों से तो ये नहीं हो सकता, परंतु परमेश्वर से हो सकता है, क्योंकि परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है। पतरस उससे कहने लगा, देख, हम तो सब कुछ छोड़कर तेरे पीचे हो लिए हैं। येशु ने कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ ऐसा कोई नहीं जिसने मेरे और सूसमचार के लिए घर या भाईयों या बहिनों या माता या पिता या लड़के वालों या खेतों को छोड़ दिया हो और अब इस समय सौ गुणा न पाए घरों और भाईयों और बहिनों और माताओं और लड़के वालों और खेतों को पर उपद्रव के साथ और पर लोक में अनन्त जीवन पर भहुतेरे जो पहले हैं पिछले होंगे और जो पिछले हैं वे पहले होंगे और वे यरुशलेम को जाते हुए मार्ग में थे और यिशू उनके आगे आगे जा रहा था और वे अचंभा करने लगे और जो उसके पीछे पीछे चलते थे डरने लगे तब वो फिर उन बारहों को लेकर उनसे वे बातें कहने लगा जो उस पर आने वाली थी उसने कहा और तीन दिन के बाद वो जी उठेगा तब जबती के पुत्र याकूब और युहन्ना ने उसके पास आकर कहा ए गुरू हम चाहते हैं कि जो कुछ हम तुछ से मांगे वही तु हमारे लिए करे उसने उनसे कहा तुम क्या चाहते हो कि मैं तुमारे लिए करूँ उन्हों ने उससे कहा हमें ये दे कि तेरी महिमा में हम में से एक तेरे दाहिने और दूसरा तेरे बाएं बैठे युशू ने उनसे कहा तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो, जो कटोरा मैं पीने पर हूँ, क्या पी सकते हो? और जो बपतिस्मा मैं लेने पर हूँ, क्या ले सकते हो? उन्हों ने उससे कहा, हमसे हो सकता है? ईशु ने उनसे कहा, जो कटोरा मैं पीने पर हूँ, तुम पियोगे, और जो बपतिस्मा मैं पर लेने पर हूँ, उसे लोगे, पर जिनके लिए तयार किया गया है, उन्हें छोड़ और किसी को अपने दहिने और अपने बाएं बिठा मेरा काम नहीं, ये सुनकर दसों याकूब और युहन्ना पर रिसी आने लगे, ये शु ने उनको पास बुला कर उनसे कहा, तुम जानते हो कि जो अन्य जातियों के हाकिम समझे जाते हैं, वे उन पर प्रभुता करते हैं, और उनमें जो बड़े हैं, उन पर अधिकार जता पर तुम में ऐसा नहीं है, वरन जो कोई तुम में बड़ा होना चाहे, वो तुम्हारा सेवक बने, और जो कोई तुम में प्रधान होना चाहे, वो सब का दास बने, क्योंकि मनुष्य का पुत्र इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए, पर इसलिए आया कि आप से और बहुतों की छोड़ोती के लिए अपना प्राण दे। बहुतों ने उसे डाटा के चुप रहें। पर वो और भी पुकारने लगा। तब यीशु ने ठहर कर कहा उसे बुलाओ। और लोगों ने उस अंधे को बुला कर उससे कहा। दाटस बांद, उठ, वे तुझे बुलाता है। वो अपना कपड़ा फेंक कर शीग्र उठा और यीशु के पास आया। इस पर यीशु ने उससे कहा। तु क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करू। अंधे ने उससे कहा। ए रब्बी, ये कि मैं देखने लगू। यीशु ने उससे कहा। चला जा, तेरे विश्वास ने तुझे जंगा कर दिया है। वो तुरंत देखने लगा और मार्ग में उसके पीछे हो लिया। कर दो झाल झाल